Hello students, welcome back. This is Gourav Kabra. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो को देखने वाले स्टूडेंट्स अभी फिलहाल काफी ट्रॉमेटाइज्ड होंगे क्योंकि कल इंस्टीट्यूट ने, CMA इंस्टीट्यूट ने एक बॉम्बार्डिंग पेपर डाल दिया आपके सबके सामने। पेपर में आपने ये वीडियो का थंबनेल देख करके ही आप समझ गए हैं कि ऑब्वियसली मैं इस पेपर को टफ ही कंसिडर कर रहा हूं। क्या है इसमें टफ, क्यों है टफ, उन सारी चीजों को हम डिस्कस करेंगे। ये एक साधारण रिव्यू वीडियो नहीं है, रिएक्शन वीडियो नहीं है। इसमें मैं आपको Part 1 में CMA यानी cost and management accountant accounting के पूरे के पूरे पेपर को, पोर्शन को आपके सामने खोल करके, धागे की तरह खोल करके आपके सामने रखना चाहता हूं। ऑब्वियसली मैं इस वीडियो को रिलीज कर रहा हूं काफी एडवांस में, लेकिन मैं नहीं चाहता कोई भी स्टूडेंट जिसने CMA FM का रिसेंटली एग्जाम दिया है और अभी आगे एग्जाम्स और ड्यू भी हैं और वो बैठ करके ये वीडियो देख रहा है, प्लीज फिलहाल अगर आप देख रहे हो तो थोड़ी देर बाद में आना, मतलब थोड़े दिन बाद आना, आराम से देखो, सुकून से देखो, मैं मना नहीं करूंगा। अपना पूरा जो आपने अटेम्प्ट किया है क्वेश्चन पेपर, क्या क्या आंसर्स लिखे हैं, मैच भी करने की चेष्टा करो, सारी चीजें करो, लेकिन प्लीज अभी नहीं, थोड़ा सा रुक करके। लेकिन फिर भी ये रिएक्शन और ये पूरा रिव्यू बनाना इतना ज्यादा जरूरी था क्योंकि सिर्फ आप नहीं बल्कि मैं भी काफी ज्यादा एक शॉक में ही था जब मैंने कल ये पेपर देखा था। Telegram Community में हमारे लगभग 1500 स्टूडेंट्स हैं जो कि आपस में इंटरेक्ट कर रहे थे। उनका पहला रिएक्शन जब आया तभी मेरे को समझ में आ गया कि ये पिछले पेपर से भी हार्ड है। वैसे पिछले पेपर को लेकर के भी मैंने अपना एक रिएक्शन तो नहीं बल्कि एक रेजोल्यूशन बनाया था कि कैसे एक हार्ड पेपर को अटेम्प्ट किया जाता है, उसके ऊपर एक वीडियो बनाया था what went wrong, शायद आपने वो देखा होगा। बट उसके बियॉन्ड अब इस टर्म के पेपर को देख करके तो ऐसा लग रहा है कि there was nothing right at all, it was so wrong, it was so tough कि अब इस पे क्या ही कहें हम। एनीवेज, पूरा पेपर मैं रिव्यू करने जा रहा हूं, एक एक करके चीजों को डिस्कस कर रहे होंगे, कितना टफ है कितना नहीं है वो आप डिसाइड करें। हालांकि इस वीडियो की शुरुआत में ही मैं अपना वर्डिक्ट तो आपके साथ शेयर करूंगा। गोज विदाउट सेइंग, अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है, अगर आपको लगता है कि हाँ भैया जेन्युइनली इस वीडियो को बनाने में आपकी खूब मेहनत लगी है और आपने खूब इधर उधर से दिमाग लगाया है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना। एट the same time मैं एक डिस्क्लेमर शुरुआत में दे देना चाहता हूं कि क्वेश्चंस के आंसर्स मैं आपको देने वाला हूं, क्योंकि ये एक डिटेल्ड Paper Review है, तो मैं क्वेश्चन के आंसर्स भी दूंगा जिसके सॉल्यूशन सेट आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। सो डिस्क्रिप्शन में जाना और सॉल्यूशन सेट को भी डाउनलोड कर सकते हो अगर आप चाहो तो। फिर से कह रहा हूं, एग्जाम है तो अभी मत करो, एग्जाम के बाद में करना। अब ये जो डिटेल्ड सॉल्यूशंस हैं, ये सॉल्यूशंस मैंने अपनी तरफ से बेस्ट पॉसिबल वे में सॉल्व करके दिया है आपको। इसमें कई रेफरेंस बुक की मदद ली गई है। एक बुक का मैं नाम लूंगा जिसका मैं फैन हो गया और शायद मैं वो ऑर्डर ही करूंगा क्योंकि उस बुक से इंस्टीट्यूट ने भर भर के क्वेश्चंस पूछे हैं। कौन सी बुक है थोड़ी देर में मैं बता दूंगा। लेकिन हाँ भाई, इन्होंने इस बार अपने रिसोर्सेस को छोड़ करके एक एक्सटर्नल यूनिवर्स का सहारा लिया। और ये मेरा पहले से भी कहा हुआ आपको कि अगर आपके किए हुए सवाल एग्जाम में नहीं आए तो आप वो सवाल नहीं बना पाओगे। इस टर्म में लगभग ऐसा ही था।
मैं नहीं बल्कि ज्यादातर टीचर्स, ज्यादातर मतलब 95% टीचर्स की यही कहानी रही होगी। सारे टीचर्स भी अभी यही सोच रहे होंगे कि यार हम हमेशा उस यूनिवर्स को पढ़ाते हैं जो एग्जाम में लगभग आते रहते हैं, एग्जाम के यूनिवर्स में बिलोंग करते हैं, ये यूनिवर्स के बाहर आ जाए तो हम क्या करेंगे। उन सारे टीचर्स को भी मैं यही कहना चाहता हूं, we had nothing to do. यहाँ पे यूनिवर्स के बाहर से इंस्टीट्यूट ने जानबूझ करके एक टफ पेपर सेट किया और इस टफ पेपर में ऑब्वियसली बहुत ज्यादा स्कोर करने के लिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाले एरिया को स्ट्रॉन्ग रखना जरूरी था। अगर किसी बच्चे का FM स्ट्रॉन्ग नहीं रहा होगा, इस पेपर में स्कोर करना बहुत मुश्किल रहा होगा। एनीवेज, मैं CMA पेपर यानी कि जो Part 1 है उसको यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूं। ये ज्यादा टफ एरिया था फाइनेंशियल मैनेजमेंट से, तो इसमें क्या-क्या एरियाज थे, क्या-क्या टफनेस थी, आइए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं जुलाई 2023 के ही पेपर का रिव्यू कर रहा हूं। ये 2016 Syllabus का पेपर था। पॉसिबली 2016 में सबसे ज्यादा CMA FM में जो बच्चे एग्जाम दिए होंगे वो इसी टर्म दिए होंगे। अब शायद अगली टर्म में भी दे रहे होंगे, लेकिन इस टर्म में बहुत बच्चों ने एग्जाम दिया था, उनका दिल टूटा है। क्यों पता है? Because the paper was exceptional. Exceptional भैया कैसे कह सकते हो? एक्सेप्शनल इसलिए क्योंकि पेपर पैटर्न और वेटेज किसी भी चीज का ख्याल नहीं रखा गया। इन्होंने पेपर ऐसा सेट किया जिस पेपर को आप अगर पिछले पेपर से मिलाओगे तो आपको लगेगा कोई दूसरा ही एग्जाम दे रहे हैं। इसका कोई भी तरीके से आप पेपर का पैटर्न और वेटेज से साहूकार नहीं कर सकते। It's not easy. ये पेपर बहुत अलग बनाए। दूसरा, पेपर को मैं डिफिकल्टी लेवल पे कहां रेट करता हूं, मेरा वर्डिक्ट है ये, मैं इसे वेरी डिफिकल्ट कहता हूं। अब ऑब्वियसली मैंने कई टीचर्स को ना वीडियो बनाते हुए ऑलरेडी सुन लिया है और कई टीचर्स ने अपना वर्डिक्ट यहाँ पे बताया कि हाँ पेपर थोड़ा लेंदी था, पेपर थोड़ा सा मुश्किल था, लेकिन फिर भी मैनेजेबल था, ऐसा भी बोला है कईयों ने। मैं आउट राइट झूठ नहीं बोलूंगा, पेपर वाज वेरी टफ। अगर आप पेपर में बैठे होते और कोई भी एक साधारण बच्चा पेपर में बैठा रहता तो उस एग्जाम प्रेशर में ये पेपर डिफिकल्ट नहीं वेरी डिफिकल्ट लगता। क्यों? आइए दिखाता हूं आपको, समझाता हूं क्या-क्या चीजें हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे मेरा स्कोर एक्सपेक्टेशन फ्रॉम स्टूडेंट्स, ये सब मेरे वर्डिक्ट हैं। मेरे वर्डिक्ट में बॉस मेरे को ये लगता है कि एक अच्छा स्टूडेंट भी 50 में से 30 स्कोर कर लेगा ना इस CMA सेक्शन से, मैं उसको एक अच्छा स्टूडेंट मानूंगा, मानूंगा बहुत ही बढ़िया स्टूडेंट है, दिमाग है बच्चे में। और अगर आप एक एवरेज बच्चे हो, एवरेज कंसिडर करते हो खुद को, तो 15 से 20 के बीच में एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए 50 में से। भैया 15 के नीचे आ रहा है हमारा, तो हम कैसे स्टूडेंट हैं? तो आप एवरेज में नहीं हो, आप बिलो एवरेज में ही खुद को कंसिडर करो। वैसे इस पेपर में 15 से नीचे कईयों के CMA सेक्शन में आ सकते हैं, क्योंकि जेन्युइनली पेपर में कुछ एरियाज थे जो मैनेजेबल थे, बाकी एरियाज को अगर आपने टच किया होगा तो वो जानलेवा था। एक एक करके डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने पार्ट ए जो अपना, अ, है कॉस्ट एंड Management Accounting, इसमें क्वेश्चन नंबर 1 का सॉल्यूशन दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 1 में ए बी सी मिला के 14 नंबर के शॉर्ट क्वेश्चंस थे, जिसमें एमसीक्यूज, अ, मैच द फॉलोइंग और इसके अलावा ट्रू और फॉल्स था। मेरे ख्याल से ये 14 में से 14 नंबर लाए जा सकते थे, लेकिन ये 14 में से 14 नंबर लाने के लिए पेशेंस की दरकार थी। पहले क्वेश्चन को ही ऑब्जर्व कीजिए, आपको समझ में आएगा कितना पेशेंस जरूरी था।
पहले क्वेश्चन में अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, सबसे पहले बच्चों की नजर इस बात पे नहीं गई होगी कि यहाँ एक क्वार्टर मेंशन है और यहाँ तीन क्वार्टर्स हैं, जुलाई से लेकर के थर्टी फर्स्ट मार्च। मैं फिर बोल रहा हूं, अगर आप एग्जाम के बीच में ये वीडियो देखो प्लीज मत देखो यार, चले जाओ, प्लीज मत देखो इस वीडियो को, क्योंकि आप बेकार में चमकोगे इन सब चीजों को देख करके कि जा बाबा हमने तो पकड़ा ही नहीं है सब। ये एक क्वार्टर है, ये तीन क्वार्टर्स है, कहानी यही चेंज हो जाती है। अब इसमें आपको सेल्स दिया है तो जाहिर सी बात है सेलिंग प्राइस से डिवाइड करके क्वांटिटी ऑब्टेन की जा सकती है, मैंने वही किया। उसके बाद मैं टोटल कॉस्ट को ऑब्जर्व किया। अब यहाँ अगर आप नोटिस करोगे तो यहाँ नोटिस में यह आएगा कि भाई एक्स और वाई लेना ही पड़ेगा, एल्जेब्रा से बनेगा, कोई उपाय नहीं है। इनफैक्ट इस सवाल, इस पूरे सेक्शन में इतने सवाल मैंने एल्जेब्रा से बनाया जिसका कोई हद ही नहीं है। तो यहाँ पे हमने माना कि भैया हमारा वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट है एक्स और फिक्स कॉस्ट पर क्वार्टर है Y. Now this is interesting, हम फिक्स कॉस्ट पर क्वार्टर ले रहे हैं तो जब लास्ट में एनुअलाइज करना होगा तो इंटू फोर करना पड़ेगा। अब पहले क्वार्टर की अगर हम बात करें तो 10,000 यूनिट पे X variable cost per unit लगा होगा और वाई हमारा फिक्स कॉस्ट रहा होगा जो कि क्वार्टर का है, तो हमने जोड़ा और उसको इक्वेट किया with the cost of the first quarter. Second information तीन क्वार्टर्स की है, तो यहाँ पे 35,000 यूनिट बने, X variable cost per unit है तो मल्टीप्लाई होगा, लेकिन फिक्स कॉस्ट तीन क्वार्टर्स का लेना पड़ेगा, सो थ्री वाई लिया, बाद बाकी उसकी वैल्यू को इक्वेट किया। अब कुछ नहीं है, एक्स और वाई सॉल्व कर दो, एक्स की वैल्यू आएगी 30 पर यूनिट, वाई की वैल्यू आएगी 90,000 पर क्वार्टर। अब 90,000 पर क्वार्टर है तो साल का हो गया 3,60,000। जिसने इतना सोचा ही नहीं और तुक्का मारा 3,60,000, बहुत बहुत आपको मुबारक। जिन्होंने थोड़ा सोचा लेकिन यहाँ तक नहीं पहुंच पाए, कोई बात नहीं, ज्यादा गुरूर की भी कोई बात नहीं है, एक मार्क्स का ही सवाल था। सेकेंड क्वेश्चन में आते हैं। सेकेंड क्वेश्चन यहाँ पे ये दिख रहा है, अच्छा सिंपल सा सवाल था। इस सवाल में आपको क्वांटिटी प्रोड्यूस निकालना था, एक ही कैच था कि एक रिजेक्शन रेट यहाँ पे दिया हुआ था। जिस भी बच्चे ने इस पेपर को मुझे भेजा उसने भी इस लाइन को पकड़ लिया था, लाइन खींची हुई है बच्चे की कि भैया यहाँ पे ये लाइन में कुछ तो झोल है। अब अगर आप ठीक ठीक इसको सॉल्व कर दें, quantity produced is equal to quantity sold plus opening stock minus plus closing stock minus opening stock. अगर आपने ये फॉर्मूला लगा लिया quantity sold plus closing stock minus opening stock, तो आप 9700 पे तो पहुंच जाओगे। कई बच्चों ने यहाँ पे 9700 को टिक भी कर दिया होगा, लेकिन नहीं, रिजेक्शन रेट का ख्याल रखना था, क्योंकि आप जितनी भी क्वांटिटी बनाते हैं उसमें से 3% रिजेक्ट हो जाती है तो बचती सिर्फ 0.97 है, तो जो बचा वो है 0.97, तो बनाया कितना 10,000 यूनिट्स। सो इसका आंसर होने वाला है 10,000 units. Correct answer would be 10,000 for this question. Question number three, question number three में आपको बहुत ही गजब गजब की इंफॉर्मेशन दी हुई थी, सेलिंग प्राइस और एक्चुअल प्राइस का एवरेज दिया हुआ था, इसके अलावा दोनों का क्वांटिटी का डिफरेंस दिया हुआ था, दोनों की क्वांटिटी को अगर हम एवरेज करें तो वो भी दिया हुआ था, और मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस दिया हुआ था। इक्वेशन का खेल है बाबू भैया, इक्वेशन का खेल। हमने यहाँ पहली इक्वेशन बनाई S Q minus A Q is equal to 16 and S Q plus A Q divided by 2 is equal to 52। Average करके जो भी है सॉल्यूशन निकाला, एस क्यू और ए क्यू की वैल्यूज आ गई। इसके अलावा हम लोगों ने एवरेज प्राइस का जो किया वो था 22.5, तो इन दोनों का टोटल आ गया 45। वैसे ही एमसीवी का फॉर्मूला होता है S Q S P minus A Q A P. So फॉर्मूले के हिसाब से एस पी और ए पी हमारे पास, सॉरी एस क्यू और ए क्यू हमारे पास आ चुका है, तो हमने उसको पुट किया यहाँ पे, एस पी ए पी को ढूंढ रहे हैं, वैल्यू आया 60 S P minus forty four A P is equal to 100। 1 और 2 को साइमल्टेनियसली सॉल्व किया, एस पी आ गया 20, ए पी आ गया 25, एम यू वी पूछा मटीरियल यूसेज वेरिएंस, फॉर्मूले में डाला एस पी ब्रैकेट के अंदर S Q minus A Q, result आएगा 320 फेवरेबल। अगेन 320 फेवरेबल तक अगर आप पहुंचे बहुत बढ़िया बच्चा, नहीं पहुंचे कोई बात नहीं, होता है, थोड़ा सा था टेक्निकल था, और एक नंबर के लिए इतनी मेहनत करने के लिए जब आ जाए तो भाई क्या ही कहें, इतना समय किसके पास है। ये, ये तो चलो हम एग्जाम नहीं दे रहे हैं, फ्रैंकली स्पीकिंग आप हमें भी ना कोई सुपर पर्सन मत समझिए, हम लोग भी टीचर्स हैं, एट द एंड हमें भी टाइम लगता है सवाल बनाने में अगर टफ आ जाए तो। अब एक नंबर के लिए मुझे एग्जाम में इसको सॉल्व करना होता तो मैं भी इतना टाइम नहीं दे पाता। अभी सुकून से मैं रात भर में इसको सॉल्व कर पाया तो ऑब्वियसली मेरे से हुआ है, लेकिन एग्जाम में दिस वाज वेरी क्रेजी। आगे क्वेश्चन नंबर 4, ये पक्का ऐसा सवाल है जिसमें गलती होनी ही नहीं चाहिए थी। अगर इसमें आप गलती की हो तो आप पढ़ाई नहीं करके गए हो 100%। क्यों भैया? बुक का सवाल है, अपनी मैट में भी सवाल ये था और मैंने कराते वक्त भी यही बोला था कि ये थोड़ी ना आ सकता है, चलो एक मार्क्स के लिए आ गया। फॉर्मूला बहुत सिंपल है, कैपेसिटी और एक्टिविटी रेशियोज की वैल्यू दी हुई है, एफिशिएंसी पूछ रहे हैं। अगर आपको इनके फॉर्मूला पता है तो बस आपको एप्लीकेशन करना है। Efficiency ratio S H by A H होता है और ये सॉल्व करके दिखाना है। लास्ट में इसका रिजल्ट आएगा 94%, ऑप्शन होगा बी इसका करेक्ट। 5 और 6 थियोरेटिकल क्वेश्चंस थे, ये भी राइट होने चाहिए थे। राइट होने के लिए बहुत सिंपल है, यहाँ बोला ब्रेक इवन पॉइंट लो है, ब्रेक इवन पॉइंट लो होने का मतलब मार्जिन ऑफ सेफ्टी लार्ज होगा। ब्रेक इवन पॉइंट और मार्जिन ऑफ सेफ्टी का आंकड़ा 36 का है, तो एक लो तो दूसरा लार्ज। दूसरा एंगल ऑफ इंसिडेंस आपको बताता है कि आपका रेट ऑफ प्रॉफिट क्या है, ये आगे जाके एक जगह और काम आएगा, बट यहाँ पे अगर आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस स्मॉल है तो फिर आपका जो रेट ऑफ रिटर्न है वो भी लो होगा, स्लो होगा, और वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है। सो दोनों चीज एकदम स्टैब्लिश हो जाती है। ब्रेक इवन पॉइंट लो है तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी लार्ज होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस स्मॉल है तो प्रॉफिटेबिलिटी रेट भी कम होगा। फिर वापस बजटेड प्रोडक्शन, ये देखो रिपीट कर दिया ना क्वेश्चन, ऊपर में जो क्वेश्चन पूछा उसमें भी तो यही फॉर्मूला आपने लगाया, फॉर्मूले में प्लस माइनस का ख्याल रखा और सॉल्व किया तो आ जाएगा आंसर। ये है budgeted quant-, uh, budgeted quantity sold minus opening stock plus closing stock, तो क्लोजिंग स्टॉक प्लस होता है, ओपनिंग स्टॉक माइनस होता है, ये एकदम बेसिक चीज है। ये तो हम लोग खैर बहुत ज्यादा प्रोडक्शन बजट के सवाल बनाए हैं, ये चीज हमें कंठस्थ है, कोई मुश्किल नहीं है। अब आते हैं मैच द फॉलोइंग में। मैच द फॉलोइंग में भी इंस्टीट्यूट ने कोई मतलब चेष्टा नहीं छोड़ी आपके साथ खिलवाड़ करने की। क्यों? क्योंकि आमतौर पे चार बट्टा चार आना चाहिए मैच द फॉलोइंग, इसका मतलब चार एल एच एस चार आर एच एस, या इन्होंने भर दिए आर एच एस में 8। लो जी, अब आपके इसमें 4 फॉल्स पॉइंट्स हैं जिसको आपको इग्नोर करना है। फिर भी अगर इसको कोई बच्चा बिना चमके अगर इसको सॉल्व करने जाएगा ना तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं तो वो पहुंचेगा। कहाँ पहुंचेगा बॉस? तो पहला जो है वेरिएंस एनालिसिस, इसका मेरे हिसाब से जवाब बनता है मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। सिंपल सा कानून है कि वेरिएंस एनालिसिस में ये होता है कि आप स्टैंडर्ड और एक्चुअल को कंपेयर करते हैं, वेरिएंस आता है तो उसकी जांच पड़ताल करते हैं। ये जांच पड़ताल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि कुछ एक्सेप्शनल हो गया है, हमने जो सोचा उससे कुछ और हो गया है, तो ये मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन है। जीरो बेस्ड बजटिंग को मेरी तरफ से मैंने बोला है डिसीजन पैकेज का नाम दिया है। डिसीजन पैकेज इसलिए क्योंकि जीरो बेस्ड बजटिंग में डिसीजन पैकेज एक्चुअल में कुछ यूनिट्स होते हैं जिनके ऊपर आपको सोच लगानी होती है और पूरा बजट इस पे क्रिएट करना होता है। So decision package is a technical word related to zero based budgeting, ये इससे रिलेटेड हो गया। नेक्स्ट है एंगल ऑफ इंसिडेंस जो कि प्रॉफिटेबिलिटी रेट है। मैंने बोला था हिंट है, ऊपर में rate of profit angle of incidence के लिए मेंशन किया हुआ था, यहाँ प्रॉफिटेबिलिटी रेट में पकड़ में आ गया। नेक्स्ट है की फैक्टर, की फैक्टर होता है एक लिमिटिंग फैक्टर, इसीलिए ये हो गया limiting the activity of an entity. Answers वैसे यहाँ पे भी लिखे हुए हैं अगर आप यहाँ से नहीं पकड़ पा रहे हैं तो। ये था आपके लिए मैच द फॉलोइंग। नेक्स्ट है ट्रू और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स में भी मेरे को ऐसा लगता है चांस था अच्छा नम-, अच्छा नंबर स्कोर करने का, हालांकि इतने अजीबो गरीब क्वेश्चंस हैं कि क्या बोलें। पहला क्वेश्चन बोल रहा है standard R is the quantity of output. पहला, एक मिनट, क्या लिख रहे हो आप? अगर standard R quantity of output होने लगा तो फिर स्टैंडर्ड क्वांटिटी क्या होगा? शुरुआत ही गलत है, तो ये क्वांटिटी ऑफ आउटपुट नहीं होगा, ये फॉल्स ही होगा। नेक्स्ट है परफॉर्मेंस बजट जो है ये एक ऐसा टेक्निक है जिसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर को एस्टैब्लिश किया जाता है और टारगेट्स फिजिकल परफॉर्मेंस के लिए सेट किए जाते हैं फॉर ऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर्स। अब यहाँ पे इसको मैंने ट्रू कहा है, हालांकि मैं भी श्योर नहीं हूं। क्यों श्योर नहीं हूं? क्योंकि इंस्टीट्यूट इसमें हो सकता है कोई लाइन पे खेल रहा होगा और वो लाइन कहीं ना कहीं हमें आगे जाके तकलीफ दे सकती है। सो मैं एक्सट्रीमली एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर होके नहीं बोल सकता, बट प्राइमा फेसी मुझे पढ़ करके ये ट्रू लगा है। इसके आगे fixed cost per unit varies with changes in volume but variable cost unit remains fixed. सुनने में तो काउंटर इंट्यूटिव लग रहा है लेकिन ये सही है। वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट पे फिक्स होता है और फिक्स कॉस्ट टोटल पे वेरी करता है। फंडामेंटल ज्ञान है, क्लासिफिकेशन ऑफ कॉस्ट में हम इसको पढ़ते हैं, ये ट्रू है। इसके अलावा ब्रेक इवन पॉइंट अगर हाई है और एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर स्मॉल है तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी लो होगा और बिजनेस प्रॉफिट बनाना शुरू करेगा हाई रेट पे। गलत है ये। यहां पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी जो है वो लो होगा, मान लिया, क्योंकि बीपी हाई है तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी लो है, यहां तक ठीक है, लेकिन एंगल ऑफ इंसिडेंस तो स्मॉल है तो आपका रेट ऑफ प्रॉफिट हाई कैसे हो सकता है? That's wrong. Again repeat question, angle of incidence पे तीसरा सवाल, मतलब कहीं तो रुको भाई, क्या इतने छोटे टॉपिक से तीन क्वेश्चंस, वो भी पहले चौदह नंबर में। इंटरेस्टिंग है। एनीवेज, ये हुए अपने सारे के सारे एमसीक्यूज डिस्कशन। मेरे ख्याल से इस डिस्कशन में आप कहीं तक पहुंचे होंगे, नंबर अपने गिन रहे होंगे, लेकिन फिर भी बार-बार मुझे ये डिस्क्लेमर देना पड़ेगा बच्चा, जो मैं ये दिखा रहा हूँ ये इंस्टीट्यूट के सॉल्यूशन और Suggested आंसर से हो सकता है मैच ना करे, ये मेरी तरफ से टेंटेटिव आंसर्स है। Obviously this can be helpful, मैंने अपना सॉल्यूशन भी इसमें साथ में डाला है तो ये आपकी मदद कर सकता है, लेकिन इसको फाइनल सॉल्यूशन मत मानिएगा। फिर भी जितना डिटेल्ड सॉल्यूशंस और जितना डिटेल्ड रिव्यू मैं कर रहा हूं, मेरे ख्याल से ये यूट्यूब पे आपको नहीं मिलेगा। You wouldn't get any YouTube video on this, क्योंकि बहुत मेहनत लगी है इसमें। एक एक चीज को जो बोलते हैं ना, बाल की खाल निकाल करके इस Part 1 को मैं क्रिएट कर रहा हूं। अच्छा लगेगा तो लाइक करते जाना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 ए। भाई साहब सर पकड़ लिया मैंने इस सवाल को। ये मार्जिनल कॉस्टिंग का सवाल है एंड भयंकर, एक शब्द है इसके लिए, भयंकर। ये 6 मार्क्स का, ये 10 मार्क्स का होता तो भी इसमें कम मार्क्स लग रहे होते। क्यों भैया? क्योंकि इतना ये डेंजरस लाइन, ये वाली जो लाइन है ना, ये इतनी डेंजरस है कि भाई एक बच्चा कप कप आ जाएगा। इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने वाले जितने स्टूडेंट्स हैं, मेरे को ऐसा लगता है कि 90% बच्चे शायद इस सवाल के आंसर तक नहीं पहुंचे होंगे। 90%। अब कोई 10% में फॉल करता है, कमेंट में डाल दो मेरा तो बन गया, मेरा तो आंसर आया। बात बाकी ना, इस सवाल को बनाने का चांस ही नहीं लगता। क्यों, क्या क्या करना पड़ रहा था, आइए देखते हैं। सबसे पहले ईयर 1 और ईयर 2 को ऑब्जर्व कीजिए। इसमें कॉस्ट और लॉस दिया हुआ है, ठीक है, या कॉस्ट ऑफ प्रॉफिट दिया हुआ है एंड सेल्स पे कॉस्ट या प्रॉफिट मेंशन किया हुआ है। तो हर बार इक्वेशन लगाना है, sales minus cost is equal to profit. Equation को सॉल्व करके हमें या तो सेल्स या तो कॉस्ट कुछ ना कुछ कैलकुलेट करना है, और यही चीज हमने यहाँ किया है। ईयर 1 पे मैंने फॉर्मूला लगाया sales minus cost is equal to profit, क्योंकि कॉस्ट मेरा सेल्स का 108% है तो 1.08 लिखा, इसको सॉल्व किया क्योंकि आप अच्छा लॉस भी है इधर तो प्रॉफिट को माइनस में लिखा। पूरी तरह से इसको सॉल्व किया, सेल्स आया 5 लाख का, कॉस्ट आया 5,40,000 का, माइनस करके देख लो लॉस आएगा 40,000 का, एकदम सही है। इसी तरह ईयर 2 को भी सॉल्व किया, सेम वही फॉर्मूला है, जो जो पता था डाला, और उसके बाद सेल्स को कैलकुलेट किया, 15 लाख आया, कॉस्ट पहले से दिया हुआ है 11,40,000। भैया ऐसा कर क्यों रहे हैं? ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज चाहिए, और वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज निकालने के लिए फॉर्मूला लगाया change in total cost by change in sales into 100। अब बच्चे बोलेंगे ये तो पीवी रेशियो का होता है, नहीं नहीं, वो फॉर्मूला होता है change in profit by change in sale. अगर आप वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज निकालना चाहते हैं तो फॉर्मूला होता है change in total cost divided by change in sales. ये इकोनॉमिक्स में भी पढ़ते हैं हम लोग। एनीवेज, यहां से रिजल्ट आया 60%। अब 60% अगर वेरिएबल कॉस्ट है तो पीवी कितना होगा, 40%। पीवी भी पहुंच गए, इससे कोई फायदा नहीं है हमको, इससे फिक्स कॉस्ट जरूर निकल जाएगा, लेकिन उसके बाद वापस रिवाइज पीवी कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने पहले तो फिक्स कॉस्ट निकाल लिया, 5,40,000 का जब हमारा खर्चा है उस समय हमारी सेल है 5 लाख रुपए की, 5 लाख की सेल का 60% वेरिएबल कॉस्ट है, तो 5,40,000 में 3 लाख रुपए आपका वेरिएबल कॉस्ट है, बाकी सब फिक्स कॉस्ट है 2,40,000। अच्छा ठीक है, यहां तक बात खत्म, आगे बढ़ते हैं। अब हम लोगों ने सेलिंग प्राइस को पकड़ा वाई और एग्जिस्टिंग वेरिएबल कॉस्ट जो है वो है 0.6 वाई, लेकिन क्योंकि सेलिंग प्राइस और वेरिएबल कॉस्ट दोनों बदल रहे हैं तो पीवी रेशियो रिकैलकुलेट करना होगा। सो नया सेलिंग प्राइस पर यूनिट आ रहा है 0.80 वाई, क्योंकि ये 20% से गिरा है। वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट में भी अगर हम देखें तो 33% से गिरावट आई है, तो वो भी इनकॉर्पोरेट करने पे 0.40 वाई आया। लास्ट में हमने यहाँ पीवी रेशियो कैलकुलेट किया तो भाई अगर 0.8 वाई में से वेरिएबल है 0.4 वाई, तो कंट्रीब्यूशन भी 0.4 वाई ही है। Based on this revised PV is equal to 50%। कहानी यहाँ खत्म नहीं हुई, अभी बीच में पहुंचे हम।
अब, अब सेल्स को माना मैंने एक्स, तो अगर सेल्स एक्स है तो फिर वर्किंग कैपिटल है 0.25x। कैसे भैया? लिखा हुआ है सेल्स का 25% वर्किंग कैपिटल है। फिर बोला है वर्किंग कैपिटल कैपिटल एम्प्लॉयड का 20% है। अच्छा, तो कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है? कैपिटल एम्प्लॉयड आया 1.25x। फिर बोला प्रॉफिट हमको चाहिए 30% ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड, तो कैपिटल एम्प्लॉयड 1.25x, उसका 30%, प्रॉफिट आया 0.375x। मुझे मालूम है इधर आप ढेर हो चुके हो, हो चुके हो भाई, माफ करो मेरे को, मैंने क्वेश्चन पेपर सेट नहीं किया है। ये इस तरह का क्वेश्चन पेपर, मतलब ये जो इतना तामझाम यहाँ किया हुआ है, ये आम बच्चा मुझे जो लगता है नहीं कर सकता इसको सॉल्व एग्जाम में। ये पूरा फंसने फंसाने वाला क्वेश्चन था, कोई उपाय नहीं था इसमें। जिसने इसको अटेम्प्ट किया होगा वो दुखार करके लास्ट में छोड़ दिया होगा, बोला छोड़ो यार मेरे से नहीं बन रहा। लेकिन लास्ट में ये कंक्लूड कैसे हुआ? फॉर्मूला लगा sales is equal to profit plus fix cost. Profit हमारे पास एक्स में मेंशन्ड है, सेल्स को हमने एक्स माना ही था, और फिक्स कॉस्ट में 25% का चेंज आया है, तो 2,40,000 पे 25% बढ़ाया, सॉल्व किया, एक्स का वैल्यू आया 24 लाख रुपीस। देख लो आप कैसा है ये क्वेश्चन, मुझे कितना टाइम लगा और कितनी बुद्धि लगी है इसको बनाने के लिए, कितने मार्क्स के लिए, 6 मार्क्स के लिए। आप खुद डिसाइड करो कि ये वर्थ इट था कि नहीं था। अगेन मुझे पता है आपने कहीं से भी क्लासेस ली हो। अब आप, अब आप एक चीज ना मैं सभी टीचर्स के फेवर में बोलना चाहता हूं। अब आप बोलेंगे सर हमने जहां से क्लासेस ली वहां पे ये सब सवाल कराए ही नहीं गए थे, कहीं नहीं कराए गए थे बॉस। इस तरह के सवालों का आज तक का यूनिवर्स जो मेंशन्ड है उस यूनिवर्स में है ही नहीं इस तरह के सवाल। आज तक जितने भी CMA में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, सीए में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछे गए थे। ये क्वेश्चंस एकदम ही अलग से निकल करके आ रहे हैं। कहां से आ रहे हैं? सोर्स भी बता देता हूं, सोर्स भी बता देता हूं। अब बच्चे इस बात पे जरूर चौंकेंगे और इनफैक्ट जो टीचर्स भी सुन रहे होंगे इस वीडियो को वो भी चौंक जाएंगे कि क्या बोल रहे हो। पेपर का लगभग हर क्वेश्चन, लगभग तो नहीं बोलना चाहिए मुझे, पर most questions were set from the book P C Tulsian. P C Tulsian साहब की जो किताब है कॉस्ट अकाउंटिंग की, उसमें से लगभग सारे क्वेश्चन सेट किए हुए हैं। ये आमतौर पे तो सीए इंटरमीडिएट के लिए किताब बनती है, पर सीए इंटरमीडिएट में भी ये बाप लेवल किताब है, ये कोई आम किताब नहीं है। इसमें जितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं और जिस स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस हैं, आप बोल सकते हैं एक तौर पे ना ये हमारी भगवत गीता के बराबर है कॉस्ट की दुनिया की, और उसमें से ये क्वेश्चन सेट किए हुए थे। ऑब्वियसली ढूंढ ढूंढ आकर के मिल गए, कई सवालों के जवाब भी मिले, लेकिन फिर भी ये सब ना सीए यूनिवर्स में खास तौर पे करते हैं ना CMA में। इनफैक्ट एक बढ़िया, अ, और बढ़िया, अ, Kolkata के ही कॉस्ट टीचर हैं, उनसे भी मेरे को ये सुनने में मिल गया कि बॉस ये जो पेपर था ये पेपर सीए के स्टूडेंट्स के लिए भी डेंजरस था, ये उनके लिए भी डिफिकल्ट था। So any CA student who is watching this video, <laughs> चैलेंज एक्सेप्ट कीजिए, देखिए ये सवाल आपसे बन रहे हैं कि नहीं बन रहे। बट यस डेफिनेटली ये क्वेश्चन ने तो मेरे भी होश उड़ाया कि यार ये कैसा सवाल है और ये कैसे बनेगा। बट स्टिल एनीवेज इसको सॉल्व करते करते लास्ट में एल्जेब्रा बिना तो इसको बना ही नहीं पाएंगे। तो मैंने एल्जेब्रा का बहुत यूज किया है, जो एल्जेब्रा में बहुत अच्छा है बना लेगा, नहीं तो अदरवाइज नहीं बनेगा। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू ए डिस्कस छह मार्क्स के लिए। क्वेश्चन नंबर टू बी, गजब सवाल है ये भी। क्वेश्चन नंबर टू बी में अच्छे अच्छे बच्चे पकड़ेंगे ही नहीं कि ये क्वांटिटी वाइज और वैल्यू वाइज का डिफरेंस क्या आता है। पूरा आप जो लेट करोगे उसका डिफरेंस ही चेंज हो जाएगा। सवाल बोल रहा है कि तीन प्रोडक्ट है एक्स वाई जेड, जिनके सेलिंग प्राइसेस दिए हुए हैं और इनके वेरिएबल कॉस्ट के परसेंटेजेस दिए हुए हैं। वेरिएबल कॉस्ट के परसेंटेज देना यानी कि पीवी रेशियो भी देना। अगर आपका वेरिएबल कॉस्ट ट्वेंटी परसेंट है तो पीवी है एट्टी परसेंट, अगर आपका वेरिएबल कॉस्ट है थर्टी तो पीवी है सेवेंटी, फिफ्टी है तो फिफ्टी ही होगा। इसके अलावा फिक्स कॉस्ट भी दिया हुआ सवाल में फिफ्टी नाइन एटी थ्री, जो कि इस सवाल में कोई काम का नहीं है। भैया क्या बोल रहे हो? हाँ जी, ये इस सवाल में काम ही नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि इस सवाल का जो एक्सटेंडेड फॉर्म था, ठीक है, ये सवाल इंस्टीट्यूट ने बहुत छोटा करके दिया आपको, पर इसका जो एक्सटेंडेड फॉर्म था उस सवाल में ब्रेक इवन पॉइंट भी पूछा जा रहा था। ऑब्वियसली हम सभी जानते हैं कि ब्रेक इवन पॉइंट कैलकुलेट करने के लिए फिक्स कॉस्ट की जरूरत पड़ती है, तो ये इंफॉर्मेशन काम की थी। लेकिन इंस्टीट्यूट ने इस सवाल में ब्रेक इवन तो पूछा ही नहीं। इन्होंने बोला ओवरऑल पीवी रेशियो बता दो, इन्होंने बोला ओवरऑल कंट्रीब्यूशन पर यूनिट बता दो, पर कहीं पे इन्होंने ब्रेक इवन की बात ही नहीं करी। इसीलिए ये पूरी इंफॉर्मेशन काम की ही नहीं रही। बच्चे इसी में उलझे हुए रहे होंगे कि इसका क्या करना है। एनीवेज, अब यहाँ पे समझिए, जो हमारा पहला पार्ट है, पहले पार्ट में अपने लोग को बोला है कि आपको क्वांटिटी वाइज यहां पे लेट करना होगा। तो हमने क्वांटिटी वाइज लेट किया, let quantity sold of X Y Z be two X three X and five X, ratio है twenty to thirty to fifty का। तो हमने क्वांटिटी सोल्ड को लिया, क्यों? क्योंकि क्वांटिटी वाइज हमें ये परसेंटेज लेनी थी। तो भाई प्रोडक्ट ये रहे एक्स वाई जेड, इनकी क्वांटिटी जो हमने अज्यूम करी है two X three X five X, ये यहां आ गई, सेलिंग प्राइस यहां आ गई, सेल्स निकाल लेना मल्टीप्लाई करके, वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज पता है तो पीवी का भी परसेंटेज पता है, contribution per unit selling price per unit से मल्टीप्लाई करके निकलेगा। So fifty into eighty percent is forty, thirty into seventy percent is twenty one, twenty into fifty percent is ten. जब कंट्रीब्यूशन पर यूनिट आ गया तो इसको क्वांटिटी के साथ में मल्टीप्लाई करना तो टोटल कंट्रीब्यूशन भी आ जाएगा। हमसे पूछा गया है पीवी रेशियो बताओ, तो बहुत सिंपल है, आपके पास जो कंट्रीब्यूशन आया डिवाइडेड बाई जो सेल आया इंटू हंड्रेड, sixty six point five five percent, खत्म। Sixty six point five five percent overall PV ratio. भैया ये सवाल तो छोटा दिख रहा है, छोटा दिख रहा है बच्चा, पर छोटा था मतलब क्या बोलूं मैं, इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं था, इस क्वांटिटी वाइज को पकड़ा ही नहीं होगा। इनफैक्ट ज्यादातर बच्चों ने यहाँ पे ना सीधा वेटेड एवरेज कर दिया होगा, गलती आया होगा उससे रिजल्ट।
एनीवेज आगे बढ़ते हैं। इसके सेकंड नंबर पे बोला वैल्यू वाइज आपको इसको अज्यूम करना है। तो लो जी, हमने सेल्स को अब की बार अज्यूम किया, दोनों में डिफरेंस होता है, क्वांटिटी को अज्यूम करना और सेल्स को अज्यूम करना डिफरेंट है बॉस, डिफरेंट है। तो हमने यहाँ पे सेल्स को अज्यूम किया और सेल्स को अज्यूम किया हमने टू वाई, थ्री वाई और फाइव वाई। अगेन प्रोडक्ट लिखा एक्स वाई जेड, सेल लिखा two Y, three Y, five Y, selling price भी डाल दिया। अब उल्टा कर रहे हैं, क्वांटिटी पे जा रहे हैं। क्वांटिटी पे जाने के लिए सेल्स को डिवाइड कर रहे हैं सेलिंग प्राइस पर यूनिट से, क्वांटिटीज आ गई, क्वांटिटी को टोटल करके लिख लिया। इसके अलावा टोटल कंट्रीब्यूशन निकाला हमने और टोटल कंट्रीब्यूशन जो हमारा आ रहा है वो कैसे आएगा, सेल्स हमारे पास है, पीवी रेशियो ऊपर हमारे पास था, मल्टीप्लाई करते करते कंट्रीब्यूशन निकल जाएगा। Two Y into eighty percent, three Y into seventy percent, five Y into fifty percent, अपना टोटल कंट्रीब्यूशन आएगा सिक्स पॉइंट टू वाई। अब यहां समझिएगा दोस्तों, आपने वो चाहिए contribution per unit, so total contribution divided by total quantity 15.90 will be your contribution per unit. 89 something आ रहा था, मैंने राउंड ऑफ किया। 15.90 is your contribution per unit. आगे बढ़ रहे हैं, next question is three A. Three A मेरे को अभी भी क्लियर नहीं है भैया, क्यों क्लियर नहीं है? देखो नीचे कई चीजों को तो पकड़ करके ऑब्वियसली सॉल्व कर दिया हमने, लेकिन ऊपर का एक जगह ही बस मैं कंफ्यूज हूं और वो है लेबर में। लेबर में क्यों कंफ्यूज है? मैंने अपनी तरफ से एक टेंटेटिव सॉल्यूशन डाला है, पर हो सकता है ये सेम आंसर भी अगर कोई बच्चा करके आया, हो सकता है उसको पार्ट मार्किंग मिलेगा, पार्ट तो मिल जाएगा लेकिन फिर भी थोड़ा गलत हो सकता है, क्या पता कहां होगा। मैं बताता हूं इसमें क्या हो रहा है। यहां मटेरियल बोला पांच रुपए करके पर यूनिट और 1.9 यूनिट्स आप यूज भी कर रहे हो, तो पहला तो मन में यही आता मल्टीप्लाई कर आगे बढ़, लेकिन यहाँ पे फिर ये बात बोल रहा है कि वेस्टेज है पांच परसेंट का, तो वेस्टेज अगर पांच परसेंट है तो बैक कैलकुलेशन करके हम ये अनुमान लगा रहे हैं कि आपको दो यूनिट्स लगते होंगे मटेरियल के, जिसमें से कंज्यूम 1.9 होता है और बाकी 0.1 चला जाता है, वेस्ट हो जाता है। सो बैक कैलकुलेशन करके 1.9 को 95% से डिवाइड करके 2 केजी तक हम पहुंचे। तो मेरे को ये लगता है कि मटेरियल का जो अपना पर यूनिट रेट है वो 10 रुपीस करके लेना पड़ेगा, जो कि आएगा 2 KG into five rupees per, uh, KG या जो भी यूनिट्स बोलो, 2 यूनिट्स इंटू 5 पर यूनिट। ओके, इसके अलावा अपने को यहाँ पे बोलता है कि लेबर जो है उसको भी पांच रुपए घंटा हम देते हैं और वो लगाता है 2.4 आवर्स टू कंप्लीट वन प्रोडक्ट। अब यहाँ इंटरेस्टिंग चीज है, अगर 2.4 आवर्स में 1 यूनिट बना रहा है तो अब बोलता है उसका प्रोडक्टिविटी 25% से बढ़ेगा, तो वो वापस वन, 2.4 आवर्स में अब 1.25 यूनिट्स बनाने लग जाएगा। सो, ऐसे में मुझे लगता है कि इसका आवर्स पर यूनिट 1.92 आवर्स आना चाहिए। अगर 1.92 आया तो मल्टीप्लाई बाय 5 करके 9.6 पर यूनिट का अपने को लेबर कॉस्ट पकड़ना पड़ेगा। हो सकता है मैं इधर रॉन्ग हूं, मैं पहले ही डिस्क्लेमर दे देता हूं, मैं भी नहीं जानता इसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है। मैंने अपनी तरफ से इसको 9.6 कैलकुलेट किया है और ऊपर 10 रुपीज मटेरियल को कैलकुलेट किया है।
बेस्ड ऑन दिस आप इसको, अ, फ्लेक्सिबल बजट को कंप्लीट तो कर सकते हैं, लेकिन फिर भी हाँ डिस्क्लेमर है बॉस, जो मेरा, मेरे को श्योर नहीं है, मैं आपको बोलूंगा कि ये मैं श्योर नहीं हूं। बात बाकी एकदम श्योर हूं। बात बाकी आपके जो यूनिट लेवल है 80% पे वो है 16,000 यूनिट्स और 12,000 यूनिट्स है 60% कैपेसिटी पे। कैसे पता चला? सेल्स दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, तो क्वांटिटीज निकल जाएंगी। इधर से क्वांटिटी निकाल लीजिए, ऊपर में पुट कर दीजिए। आगे दूसरी बात, इसके बाद प्रोडक्शन ओवरहेड में बोला डेप्रिसिएशन इंक्लूडेड है और डेप्रिसिएशन का अमाउंट है 0.40। तो भाई इसमें वेरिएबल कितना और फिक्स कितना तोड़ दिया है पूरा बढ़िया से। अगर हम 4.768 की बात करें तो इस पे वेरिएबल ओवरहेड का जो पोर्शन है वो है 11.4 पर, अ, यूनिट। इसके अलावा जो अपना फैक्ट्री ओवरहेड है वो है 3 लाख रुपए और डेप्रिसिएशन है 0.4 लाख। अगर आप पहले वाले वैल्यू को कंसिडर कर रहे हैं तो डेप्रिसिएशन को दोबारा कंसिडर मत कीजिएगा। ये 0.4 की जो इंफॉर्मेशन है अब ये यूजफुल नहीं है क्योंकि हम ऑलरेडी ऊपर वाले में इंकॉर्पोरेट कर चुके हैं। ऑब्वियसली ये सेम चीज यहां पे भी लागू होती है। वेरिएबल ओवरहेड 11.4 पर यूनिट होगा, फो-, अ, फिक्स्ड ओवरहेड जो होगा वो होगा 3 लाख रुपीस, इसका पार्ट बता रहा हूं, और डेप्रिसिएशन होगा 0.4। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड को भी हमने ऐसे ही बांटा। एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड का भी अगर आप एनालिसिस करेंगे सेमी वेरिएबल का जिस हिसाब से करते हैं तो फिर वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट आएगा 4 रुपीस पर यूनिट और फिक्स कॉस्ट आएगा 3.2 लाख रुपीस। वहीं पे लास्ट में सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स को भी हम वेरिएबल और फिक्स में तोड़ेंगे और वेरिएबल और फिक्स में तोड़ेंगे तो फिर वेरिएबल कॉस्ट आएगा 5 रुपीस पर यूनिट और फिक्स कॉस्ट आएगा 3 लाख रुपीस। अब ये जितना भी आप डिस्टिंक्शन देख रहे हैं ये फ्लेक्सिबल बजट बनाने के लिए काफी है। अब आपको पता चल गया आपके वेरिएबल कॉस्ट क्या है, आपके फिक्स कॉस्ट क्या है, अकॉर्डिंगली यहाँ पे फ्लेक्सिबल बजट बनाया जा सकता है। आप मुझे पूछेंगे कि कैसा है, मैं कहूंगा ये मैनेजेबल सवाल था, दिस वाज डेफिनेटली मैनेजेबल, ये बनाना चाहिए था। हाँ हो सकता है इसमें शुरुआत में कहीं गलती हो जाए, आपका मटेरियल लेबर में हो सकता है नंबर ना मिले, पर फिर भी अगर आपने बाकी सारा काम इधर ठीक किया होगा so there is good chance that you will get 4 out of 6 अगर आपने इसको ठीक ठाक अटेम्प्ट किया है तो। जो ब्रेकअप मेरा, अगर ये ब्रेकअप आपका भी आया है, 4 मार्क्स आपको डेफिनेटली मिलने ही चाहिए कम से कम। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 बी में। अब ये सवाल बॉस किया हुआ सवाल था, ये अपने मैट में भी था, कोई मैं ये नहीं बोलूंगा यूनिवर्स के बाहर से था, थोड़ा सा सूझबूझ अगर रखना था तो रख करके इसको आराम से कंप्लीट किया जा सकता था। पहला तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि 50% बच्चों को तो इनके फॉर्मूले ही नहीं पता थे, नहीं पता देना, चलो बनने वाला ही नहीं था, लेकिन अगर फॉर्मूला याद थे तो इनपुट्स खोजने में लगना चाहिए था। इनपुट में सबसे पहले एक्चुअल आवर्स की बात करते हैं। तो भाई सवाल में बोला है कि 100 वर्कर्स हैं जिन्होंने एक्चुअल में काम किया है, 25 दिन काम किया है और हर दिन 8 घंटे काम किया है। तो भाई इसके हिसाब से 100 वर्कर्स 8 आवर्स 24, अच्छा 24 डेज है, 24 डेज ही हुआ है काम, 25 डेज शायद बजटेड है, कहां लिखा हुआ है 25 डेज वर बजटेड, ओके गलती हुई ना, 24 डेज थे एक्चुअल, तो एक्चुअल के हिसाब से कैलकुलेशन किया, एक्चुअल आज आ गया 19,200। अब इसी का जब हम बजटेड कैलकुलेट करें तो सेम वैसे ही होगा, लेकिन 25 दिन पे होगा, आया 20,000। फिर आया स्टैंडर्ड आवर्स, स्टैंडर्ड आवर्स के लिए देखते हैं कि क्वांटिटी कितनी बनी, तो यहाँ पे बोला 3000 यूनिट हमने एक्स का बनाया, एक्स को बनाने में भैया 5 घंटे लगते हैं, तो 15,000 घंटे तो यही हो गए।
इसके अलावा 15,000 यूनिट्स हमने बनाए वाई के, लेकिन 5 यूनिट बनाते हैं हम वाई के एक घंटे में, तो 3000 घंटे यहाँ और हुए, टोटल 18,000 घंटे आपके स्टैंडर्ड में आ गए। इसके अलावा मैक्सिमम पॉसिबल आवर्स सवाल में दिए हुए थे जो कि थे 24,000 आवर्स, तो ये हो गए मैक्सिमम पॉसिबल आवर्स। बात बाकी बच्चा मैंने कुछ नहीं किया, फॉर्मूले में डाल डाल के सारे रिजल्ट्स निकाले हैं, आप चाहें तो इसको चेकआउट कर सकते हैं। मैंने पहले भी कहा था टेलीग्राम के हमारे चैनल पे ये पोस्टेड है और नीचे लिंक दी हुई है जहाँ से आप कम्युनिटी को ज्वाइन भी कर सकते हैं और इस पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट अप is four A. Four A की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भैया अच्छा सवाल था, सिंपल सवाल था और ये बनना चाहिए था। एक्चुअली इतना भी सिंपल नहीं था, अभी मुझे याद आ रहा है कि नहीं यार ये इतना भी सिंपल नहीं था। इसको बनाने के लिए पेशेंस चाहिए था, इसको बनाने के लिए ठंडक चाहिए था, दिमाग ठंडा होना चाहिए था। अब जो एग्जाम एनवायरनमेंट में मुझे लगता है बहुत डिफिकल्ट है। इसका सॉल्यूशन मैं दिखाऊँगा, आप ऑब्वियसली देख के चौंक जाओगे कि यार ये कैसे सॉल्यूशन हुआ, लेकिन सॉल्यूशन सच बताऊँ तो अगर आपने इसकी टेक्निक पकड़ ली या इसके मेन क्रक्स को पकड़ लिया, सवाल खुल गया वहीं से। लेकिन फिर भी ये सवाल को एग्जाम प्रेशर में बनाने लायक नहीं था, ये क्लास में बनाने लायक था, क्लास में बनाया होगा तो आगे बना होगा एंड सो ऑन, लेकिन था इसमें कुछ। अब कई इसमें मैंने देखा कई फैकल्टीज भी बोल रहे हैं कि सर टेबल देखते ही बोल दिया अरे ये तो कराया हुआ सवाल है। टेबल देख करके बोलना कि कराया हुआ है ये डेंजरस है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जिसको इन्होंने घुमाया है। क्या घुमाया मैं बताता हूं। जब भी इस तरह का हम सवाल कोई करते हैं, ये लोग मटेरियल मिक्स वेरिएंस या लेबर मिक्स वेरिएंस नहीं रखते हमारे सामने। इस बार इन्होंने लेबर मिक्स वेरिएंस रख दिया। लेबर मिक्स वेरिएंस रखते ही आपकी पूरी कहानी बदल जाती है। आपको स्टैंडर्ड और आपकी स्टैंडर्ड रेट दी हुई है, लेकिन एक्चुअल के नंबर्स नहीं दिए हुए। अब बिना एक्चुअल के नंबर्स के आप आरएसएच कैलकुलेट कैसे करोगे, और आरएसएच आपके पास नहीं होगा तो फिर आप मटेरियल मिक्स वेरिएंस तक पहुंचोगे कैसे? बहुत ही बड़ा बॉटलनेक था ये, और ये आम बात नहीं था, ये सवाल में कुछ यूनिक था। इसके अलावा एक्चुअल रेट दिया था जो कि बहुत बढ़िया बात है। क्लियरली सवाल को देख करके समझ में आ गया था कि इस सवाल में अगर हम ये ढूंढ लें कि हमारे एक्चुअल आवर्स कितने हैं तो बेस्ड ऑन that हम शायद कैलकुलेशन पूरी कर पाएँगे। सवाल में लास्ट में जाते जाते ये बोल रहे हैं कि एक्चुअल नंबर ऑफ वर्कर्स बताओ, एक्चुअल आवर्स से हमें कुछ लेना देना नहीं है। तो ठीक है, इसको पूरी तरह से कंप्लीट करना था। सवाल में बोला कि जो हमारा स्टैंडर्ड आउटपुट है वो है 12 यूनिट्स पर आवर का। ये कहीं यूज हुआ था? नहीं, नहीं यूज हुआ कहीं। इसके अलावा बोला 200 घंटे काम हुआ, एक्चुअल आवर्स है ये, इसमें से 20 घंटे actual hours work, uh, idle time निकल गया क्योंकि अब मशीन ब्रेकडाउन हो गया था, तो ये अपना एबनॉर्मल आइडल टाइम है, यानी कि एक्चुअल आवर्स वर्कड है 180 आवर्स पर वर्कर। इसके अलावा आपने जो एक्चुअल यूनिट्स बनाए इससे भी कोई लेना देना हम लोग का शायद नहीं है। और बोला है कि स्किल्ड वर्कर्स जो हैं वो सेमी स्किल्ड वर्कर्स के मुकाबले 2 गुने हैं। यही लाइन इस सवाल का मेन जान है।
अब इसी के बेसिस पे ये बनेगा कैसे, बहुत डेंजर है, ठीक है। आप जज मत कीजिएगा मुझे कि भैया आप इसको इजी कैसे बोल रहे हो, लेकिन फिर भी आप समझो कैसे होगा। एक्चुअल आवर्स 200 घंटे हैं, दिया हुआ था। एक्चुअल आवर्स वर्कड 180 घंटा आया, कैसे? 20 घंटे का, अ, मशीन का ब्रेकडाउन टाइम है। तो एक्चुअल आवर्स वर्कड जो टोटल आएगा वो कितना आएगा समझिए। एक्चुअल आवर्स वर्कड 180 पर वर्कर है। अब हमें ये तो मालूम है कि total number of actual workers है 25, हाँ उनका ब्रेकअप नहीं मालूम, ब्रेकअप नहीं मालूम कोई बात नहीं, टोटल मालूम ना। टोटल इसका है 180 आवर्स 25 वर्कर्स का, तो 4500 घंटे एक्चुअल में काम हुआ हुआ है। अब हमने यहाँ पे सेमी स्किल्ड वर्कर्स को एक्स माना, फिर से एल्जेब्रा, स्किल्ड को माना 2x और बाकी अनस्किल्ड को हमने माना 25 माइनस थ्री एक्स। भैया इसको वाई मान लेते, नहीं नहीं वाई नहीं मानेंगे, इसको मानेंगे 25 माइनस एक्स। काय को ऐसा? क्योंकि सब तीनों मिला के 25 होते हैं, एक एक्स है, एक 2x है और तीसरा है two twenty five minus three x, तो जो बचा सारा बैलेंसिंग फिगर इसमें आ गया। अब हमने दो टेबल्स बनाई है, पहले टेबल में टाइप है स्किल्ड, सेमी स्किल्ड और अनस्किल्ड। हमने एक्चुअल आवर्स वर्क जो है वो कैलकुलेट किया और बहुत ही शातिराई से किया। आप समझिए कि कैसे हुआ। हमारा यहाँ पे जो एक्चुअल आवर्स वर्कड है, हर वर्कर 180 घंटे काम किया ये हमें पता है, और नंबर ऑफ वर्कर्स हम अज्यूम कर चुके हैं। तो नंबर ऑफ वर्कर्स पहले केस में है कितने, 2x, सो 2x into one eighty is three sixty, बढ़िया। दूसरे वाले हैं x, तो x into one eighty is one eighty x. बाद बाकी जो भी बच गए वो होंगे 4500 माइनस 540x। भैया ये कैसे आया? बहुत सिंपल है बच्चा, 25 माइनस थ्री एक्स इंटू 180, आप करके देख लो, रिजल्ट आएगा 4500 माइनस 540x। इसका बेस्ट पार्ट ये कि इसका टोटल एएसडब्ल्यू का 4500 आ रहा है, जो हमने ऊपर भी इवैल्यूएट किया था, एकदम सही है ये। अब इसका आरएसएच करने के लिए इसको हमको स्टैंडर्ड प्रोपोर्शन में बांटना होगा। इसका स्टैंडर्ड प्रोपोर्शन आप देख लीजिए, it was twelve is to eight is to five. तो हमने इसी प्रोपोर्शन में इसको बांटा, ट्वेल्व बाई ट्वेंटी फाइव करके, एट बाई ट्वेंटी फाइव करके और फाइव बाई ट्वेंटी फाइव करके रिजल्ट आया two twenty one sixty, fourteen forty, nine hundred and forty five hundred obviously इसका टोटल। नेक्स्ट टेबल में हम लोगों ने टाइप लिखा, स्टैंडर्ड रेट उतारा, आरएसएच माइनस एएसडब्ल्यू किया। इसके ऊपर वाले टेबल में दोनों कॉलम्स आए हुए हैं, तो दोनों को माइनस करके यहाँ वैल्यूज बैठाई, ये रही उनकी वैल्यूज। फिर एसआर और आरएसएच को आपस में मल्टीप्लाई किया। आप समझ सकते हैं ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम मट-, अ, लेबर मिक्स वेरिएंस तक पहुंचना चाहते हैं। हमने टोटल किया, रिजल्ट आया 90,000 माइनस 14,400 एक्स, ये हमारा गैंग वेरिएंस यानी मिक्स वेरिएंस के बराबर है। अब इसकी वैल्यू 10,800 एडवर्ड्स दी हुई थी तो मैंने माइनस में लिख दिया और इसको पूरी तरह से सॉल्व किया। एक्स का वैल्यू आया 7, 2x का वैल्यू आया 14 और बाकी जो बच गए 4 वर्कर्स वो हो गए अनस्किल्ड वर्कर्स।
भैया इस तरह का तो नहीं किया हुआ था, मुझे पता है आपने नहीं किया हुआ था। मतलब ये है, ऐसे सवाल हैं जो आए हैं और एग्जाम डे पे प्रेशर में डालने वाले सवाल हैं। जिस बच्चे ने अपनी नर्व्स कंट्रोल करी होगी शायद वो इस सवाल को कहीं ना अप्रोच करके बना पाया होगा। बात बाकी बच्चों के लिए ऑब्वियसली ये एक डिफिकल्ट क्वेश्चन था। आखिर में आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर बी में। आपके लिए गुड न्यूज है, सवाल ही इनकम्प्लीट था, इसको अटेम्प्ट करने वालों को शायद हो सकता है फ्री में नंबर मिल जाए। भैया यही एक बच गया था बोलना। हाँ जी, ये सवाल में गलती क्या है इंस्टीट्यूट की तरफ से मैं बता देता हूं। अगेन सवाल के सोर्स को मैंने ढूंढ लिया है, ये भी पी एस तुलसियान की बुक से ही है। हालांकि पी एस तुलसियान की पूरी बुक का एक्सेस मेरे पास नहीं था, पर गूगल बुक्स पे जितना मैं ढूंढ पाया मैंने ढूंढ लिया। सवाल में एक इंफॉर्मेशन है ही नहीं, वो है, और, और मैं, मैं क्यों ढूंढने गया पी एस तुलसियान की बुक को, इसी क्वेश्चन की वजह से, क्योंकि ये जब मैं सवाल बना रहा था खुद ही से तो मैं आके सेमी वेरिएबल ओवरहेड में उलझ गया। मतलब अब ये बनेगा नहीं मेरे से। क्यों नहीं बनेगा बस? क्योंकि सेमी वेरिएबल ओवरहेड में वेरिएबल कितना है, फिक्स कितना है, हमें मालूम नहीं है, और ब्रेकअप का कोई अंदाजा नहीं है। अब आप बोलेंगे भैया बहुत सिंपल है, क्वांटिटी देख लेते हैं, आपको तो तोड़ना आता ही है, सेमी वेरिएबल को तोड़ लेते। अरे भाई तोड़े कैसे, यहाँ पे क्वांटिटीज भी नहीं दी है। आप बोलेंगे दी है बजटेड देख लो, तो बजटेड की जो क्वांटिटी है वो भी ना दोनों बजटेड होनी चाहिए, तब जाकर के आपका यहाँ पे वेरिएबल और फिक्स अलग होता है। बजट वर्सेस एक्चुअल से कंपेयर नहीं कर सकते। दिमाग घुमा, मैं इस पे बैठा रहा, एक घंटा लगा होगा मेरे को सिर्फ इस पे सोचने में कि सेमी वेरिएबल, सेमी वेरिएबल का करूं क्या। फिर बहुत ढूंढा, मैं थोड़ा गूगल सर्च करने में एक्सपर्ट भी हूं, तो मैंने ढूंढा और जाकर के मुझे वो बुक का थोड़ा सा कोना मिल गया जहां पे ये बातें लिखी हुई थी। एक लाइन इन्होंने लिखी ही नहीं। लाइन ये है कि सेमी वेरिएबल कॉस्ट जो है उसका four by ninth part variable nature का है और five by ninth part fixed nature का है। एंड ये लाइन पढ़ते ही मेरे, मेरे दिल, मेरे मतलब दिल जो बोलते हैं ना गार्डन गार्डन हो गया और लट्टू जग गया दिमाग में कि बॉस यही लाइन का तो हम इंतजार कर रहे थे, ये लाइन कहाँ है, सवाल में ही नहीं है। ये लाइन देने से क्या होता है, आपका सवाल ना पूरा टूट जाता है। सेमी वेरिएबल में अब वेरिएबल और फिक्स आपको अलग-अलग मालूम है, जब मालूम होता है तब सवाल मैनेजेबल हो गया, तब सवाल जाकर के वही हो गया जो हम लोग की किताबों में हमने बनाए हुए हैं। जाइए अपनी मैट खोलिए, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का कई सवाल कराया मैंने जिसमें वेरिएबल और फिक्स्ड ओवरहेड इकट्ठे पूछे गए हैं। और कल का जो मैंने सेशन लिया था, परसों का जो सेशन लिया था, उसमें भी जाके चेक करो, मैंने बोला था ओवरहेड्स पे आएगा ही आएगा एक सवाल, तो ये सवाल अनएक्सपेक्टेड तो नहीं था। हाँ, इसमें सेमी वेरिएबल को तोड़ना कैसे वो लिखना चाहिए था, नहीं लिखा इन्होंने। बट मैंने अपनी तरफ से एक टेंटेटिव सॉल्यूशन बना दिया है कि अगर ये इस तरह से लाइन लिखी रहती तो इसको कैसे बनाते। मैंने इस सवाल को पूरी तरह से कंप्लीट नहीं किया है क्योंकि जब ये अजम्पशन मैं ले रहा हूं कि ये लाइन होनी चाहिए थी तो पूरा सॉल्यूशन करके कोई मतलब नहीं है। मैंने सारे इनपुट्स कैलकुलेट कर दिए आपके लिए, जैसे कि कौन-कौन से इनपुट्स हैं।
इनपुट्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे बच्चा लोग फिक्स्ड ओवरहेड्स के लिए बजटेड डेज दिए हुए हैं 25, तो बजटेड आज निकलेंगे 25 इंटू एट इंटू वन फिफ्टी, पच्चीस दिन आठ घंटे पर डे 150 वर्कर्स पे 30,000 घंटे। अब क्वांटिटी बोला है कि एक घंटे में आधी यूनिट बनेगी, तो ऐसे में 15,000 यूनिट्स हमारी बजटेड क्वांटिटी हो गई। ये देखो पूरा खेला यहीं पे है। बजटेड एफओएच आप देख सकते हैं, मैंने बजटेड क्वांटिटी का जो फिक्स्ड वाला अमाउंट है वो तो ले लिया 75, लेकिन फिर वेरिएबल का फाइव बाई नाइन हिस्सा सेमी वेरिएबल का मैंने कंसिडर किया है एज माई फिक्स्ड ओवरहेड, इसीलिए अब मेरा फिक्स्ड ओवरहेड 90,000 हो गया है। 75 की जगह कितना हो गया 90। आगे बढ़े, नेक्स्ट अब है स्टैंडर्ड रेट। स्टैंडर्ड रेट निकालने के लिए फॉर्मूला होता है B F O H by B H, rate आया 3 रुपए घंटे, एस एच जो क्या है 2 आवर्स पर यूनिट, ये भी कैसे आया B H by B Q करके। नंबर्स इतने सुंदर आ रहे हैं ना कि इसको देख के डर ही नहीं लग रहा है कि हम कहीं गलत कर रहे हैं। हालांकि फिर भी I reserve my right to be wronged and please अगर मेरा आंसर Suggested Answers से ना मिले तो कंसिडर कीजिएगा कि ठीक है भैया आपने इतनी मेहनत करके डाला तो है, बाद बाकी आंसर तो इधर उधर हो सकता है, इंस्टीट्यूट का कोई भरोसा नहीं है। एनीवेज एक्चुअल डेज में आते हैं। एक्चुअल डेज में अगर हम आएंगे तो 26 दिन थे, एक्चुअल आवर्स भी निकल जाएंगे 26 डेज इंटू 9 आवर्स इंटू 132, uh, वर्कर्स करके, ये आ गया एक्चुअल आवर्स। एक्चुअल क्वांटिटी 2.2 से डिवाइड करके आएगा क्योंकि, uh, एक, uh, यूनिट, सॉरी कितनी यूनिट बनती है, one by two point two units बनती है एक घंटे में, तो यहाँ पे टोटल यूनिट्स बनेगी 14,040। और इस पे अब एब्जॉर्ब्ड एफओएच जब निकालेंगे तो A Q into S R into S H हमने किया, ठीक है, या S H into S R जो भी, ये आ गया एब्जॉर्ब्ड का वैल्यू। पॉसिबल के लिए फॉर्मूला होता है budgeted into actual days by budgeted days, इससे भी ये रिजल्ट आ गया 93,600। और फिर हमने निकाला बजटेड एफओएच फॉर एएच जो कि होता है एएच इंटू एस आर या 92,664। एंड लास्ट में एक्चुअल फिक्स्ड ओवरहेड जिसके लिए एक्चुअल फिक्स वाला पोर्शन तो लिया और जो सेमी वेरिएबल है उसका भी फाइव बाई नाइन हिस्सा लिया। सो 24,300 इंटू फाइव बाई नाइन ये आ गया हमारा एक्चुअल का अमाउंट। अब जब ये सारी अमाउंट्स आ चुकी हैं तो आप आराम से इसके दो ही, अ, आपको वेरिएंस पूछे गए थे, मेन मेहनत तो इनपुट कैलकुलेशन में ही था, तो बस वो दो वेरिएंस कंप्लीट कीजिए, रिजल्ट आ जाएगा। वैसे मैं आंसर बता देता हूँ, 8424 एडवर्स एंड दूसरा होगा 3600 फेवरेबल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वेरिएबल ओवरहेड की तरफ चलते हैं। वेरिएबल ओवरहेड्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारा जो एसएच है वो आएगा 28,080। कैसे आया? बहुत सिंपल है, इसका 2 आवर्स पर यूनिट है और एक्चुअल क्वांटिटी है 14,040। आगे बजटेड वीओएच जो होगा वो भी वैसे ही निकला, जो वेरिएबल ओवरहेड दिया था बजट में वो तो लिया, फिर जो सेमी वेरिएबल था उसका फोर बाई नाइन हिस्सा लिया, रिजल्ट आया 30,000। इसका भी स्टैंडर्ड रेट निकाला, वो आया 1 रुपी पर आवर। फिर एक्चुअल आवर्स जो हमारे को दिया हुआ था वो था 28,080 और फिर अ-, अपना लास्ट में actual cost of variable overheads भी लेना था जो कि था वेरिएबल का जो एक्चुअल दिया था वो प्लस सेमी वेरिएबल का फोर बाई नाइन हिस्सा, तो ये भी आ गया। अब अगर आपके पास में ये चार इनपुट्स हैं जिसमें S H, S R, A H और ए आर, ये चार इनपुट्स अगर आपके पास आ गए तो समझ लो ये सवाल कंप्लीट हो गया, अब इसमें कुछ भी नहीं बचा।
तो ये था आपके लिए दोनों का इनपुट कैलकुलेशन। अच्छा सवाल था, बनने लायक सवाल था, लेकिन ये लाइन रहनी चाहिए थी। मेरा अनुमान तो यही है कि ये छह नंबर तो मुफ्त के मिलने चाहिए अगर आपने इस क्वेश्चन को हाथ भी लगाया है तो, क्योंकि इसमें ये लाइन बिना तो ये बनेगा ही नहीं, ठीक है ना, समस्या है इसमें। इनफैक्ट ये गलत भी है, मतलब मैं अब जब इसके सोर्स से जाके चेक कर चुका हूं कि हाँ भाई इसमें ये लाइन नहीं है तो ऑब्वियसली ये गलत है। तो बेस्ड ऑन this छह नंबर यहाँ पे मिले तो अच्छी बात है, मैं चाहूंगा कि बच्चों को यहाँ पे मार्क्स मिले। इसके अलावा मेरे को पता है मैक्सिमम बच्चों ने शॉर्ट नोट्स ही अटेम्प्ट किए हैं क्योंकि आपके पास चारा नहीं था, सवाल बन नहीं रहे थे, तो शॉर्ट नोट्स यार काफी सिंपल सिंपल से मुझे दिखे। अब जैसे ये थोड़ा खराब लग रहा है कि डिफरेंस के नाम पे यार सब पूछ लिया इन्होंने, तो ठीक है, लेकिन ईजी है, सारे इजी हैं। जैसे डायरेक्ट कॉस्टिंग में सारे डायरेक्ट खर्चे लेते हैं, मार्जिनल में सिर्फ वेरिएबल खर्चे लेते हैं। मार्जिनल और एब्जॉर्प्शन में ये होता है, एब्जॉर्प्शन में वेरिएबल और फिक्स दोनों खर्चे लेते हैं, मार्जिनल में सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट को पीरियड, प्रोडक्ट कॉस्ट मानते हैं, बाकी को पीरियड कॉस्ट मानते हैं। Period cost versus product cost, period cost वो होते हैं जो कि पीरियड पे चार्ज होते हैं, प्रोडक्ट कॉस्ट वो होते हैं जो कि पर यूनिट पे एसरटेन किए जाते हैं। वेरिएबल कॉस्ट और डायरेक्ट कॉस्ट का भी डिफरेंस बताया। वेरिएबल कॉस्ट वो होता है जो कि यूनिट के साथ में वेरी करता है, डायरेक्ट कॉस्ट वो होता है जो कि डायरेक्टली आइडेंटिफाई किया जा सकता है on to the quantities produced. तो सिंपल है, बहुत ईजी है, समझ में आ जाएगा। यहाँ पे पूछा है भैया break even analysis, variance analysis और बजट मैनुअल बताओ। अब यहां गंदगी करी ना इन्होंने भाई, पहले तो तुम एक एक पूछते थे कितने नंबर के लिए, पहले पूछते थे चार चार नंबर के लिए, अब तुम तीन पूछ रहे हो चार नंबर के लिए। क्लियरली दर्शाता है कि पेपर को टफ बनाने का इरादा था, पेपर को लेंथी बनाने का इरादा था। यही इतना सा पोर्शन मेरे को अभी डिस्कशन में लग रहे हैं 45 मिनट्स, 45 मिनट से मैं डिस्कस कर रहा हूं और 50 मार्क्स कंप्लीट नहीं हो रहा। आप बोल रहे हो यार पेपर हो जाएगा, गजब ही चीज है। नेक्स्ट है, इसमें से डिफरेंस वापस बताना है। देखो अगेन बहुत सिंपल सिंपल डिफरेंसेस थे बच्चा, मुश्किल नहीं थे। वापस इन भी डिफरेंसेस पे आप गौर करोगे तो मुश्किल नहीं थे। अगर इसमें किसी को अटेम्प्ट करना होता तो I would have recommended ABC करना चाहिए था, डी से बेटर है, तो वो करके एनीवेज इसको सॉल्व किया जा सकता था। मेरे को लगता है शॉर्ट नोट्स जिसने भी अटेम्प्ट किया है, there is good chance that you can score eight और मोर here. आठ से ज्यादा तो आपके आ सकते हैं शॉर्ट नोट्स में। ऑब्वियसली शॉर्ट नोट आपके लिए सर्वाइवल, अ, बना होगा। दूसरा शॉर्ट नोट इजी था, ये बात भी एक्सेप्ट करना जरूरी है। पूरा पेपर टफ था मानते हैं, शॉर्ट नोट इजी थे ये भी मानना पड़ेगा। पूरे पेपर में शुरुआत के चौदह नंबर और लास्ट के बारह नंबर, ये मैं सिर्फ पचास में से बोल रहा हूं, छब्बीस नंबर मैनेजेबल थे। अब यही आती है सारी फसाद की जड़। मैं चीख चिल्ला करके रो धो करके बच्चों को बार बार बोलता हूं, बच्चा कंसंट्रेट करो क्या बन रहा है, ये कंसंट्रेट मत करो क्या नहीं बन रहा है। आप देख रहे हो पचास percent of the paper of the first part आपका मैनेजेबल सेक्शन में से था, तो ये आप फिर भी करके बच सकते थे। बट फिर भी चलो मैं आप पे ज्यादा प्रेशर डालूंगा नहीं, बस यहाँ पे मेरा यही कहना है, जो मैंने वर्डिक्ट दिया था शुरुआत में, मैं उस वर्डिक्ट पे कायम हूँ। Paper overall was very difficult, at least CMA part के लिए मैं ये कह पा रहा हूँ। और इसी के साथ ये फर्स्ट पार्ट हम लोग यहाँ पे एंड कर रहे हैं। एंड में एक डिस्क्लेमर लिखा हुआ है जो कि मैं बार बार रिपीट कर चुका हूं। डिस्क्लेमर यही है कि ये जो मैंने क्वेश्चंस दिए हैं, ये क्वेश्चंस के आंसर्स हो सकता है टेंटेटिव हो, बाकी सजेस्टेड आंसर बाहर आएगा तब हम बात करेंगे।
So yes, that was it for this first part. I hope आपके लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव पार्ट रहा होगा। गोज विदाउट सेइंग, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, काम अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा एंड हमने जो डाउनलोड के लिए आपके लिए ऑप्शंस छोड़े हुए हैं डिस्क्रिप्शन पे जाकर के उस लिंक को विजिट जरूर कीजिएगा। बात बाकी अगर आप अभी भी ढीठ है और एग्जाम आपके चल रहे हैं और आप अभी तक भी ये वीडियो देख रहे थे तो भाई ऑल द बेस्ट आपके अपकमिंग एग्जामिनेशंस के लिए। बात बाकी अगर आपके एग्जाम्स हो चुके हैं, आप इस वीडियो को सुकून से देख रहे हो तो आपके रिजल्ट्स के लिए ऑल द बेस्ट अभी से कहना चाहता हूं। आई होप कि इस पेपर में थोड़ी सी स्केल अप हो जाए और बच्चों को मार्क्स देकर के इसमें पास कराया जाए, क्योंकि ओवरऑल डिफिकल्टी लेवल काफी ज्यादा थी। सो उम्मीद तो यही है। बात बाकी एक सेकंड पार्ट इसका और आएगा जिसमें फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाले हिस्सों को भी हम रिव्यू कर रहे होंगे, उसका भी हो सकेगा तो पूरा पेपर का सॉल्यूशन सेट मैं आपके सामने रखूंगा। अभी के लिए इतना ही रखते हैं। I'll see you in the next one. तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy yourselves please, bye bye.